नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका next9news में। आज के इस खास रिपोर्ट में बात करें हम cp joshi, sachin pilot, ashok gehlot पूरे ही पूरे rajasthan को लेकर, क्योंकि यहाँ पर rajasthan में एक के बाद एक बवाल अब फिर से देखने को मिल रहा है। यहाँ पर सियासत गरमाने से रुक ही नहीं रही है। यहाँ पर मामला सामने आया है कि अब 12 से 15 विधायक cp joshi के घर पहुंचे, इस तरीके की जानकारी सामने आई। इस्तीफे की मांग लगातार अभी भी की जा रही है। बहुत सारी जानकारियां हैं जहां पर कहा गया था कि 92 विधायक है जिन्होंने उस रात इस्तीफा दिया, लेकिन कहीं ना कहीं बढ़ते बढ़ते संख्या उनकी 110 हो गई और पता चला कि मामला तो 2018 से ही शुरू हो चुका था। तो यहाँ पर अब ये कहा जा रहा है कि इस्तीफे की मांग sachin pilot की और साथ ही साथ cp joshi का ऐलान, ये बहुत बड़े सवाल खड़े करता है। दोनों में आखिर लिंक क्या है यहाँ पर, इसको जानेंगे आज हम अपने इस प्रोग्राम में। तो अबरार हमारे साथ मौजूद है, सवालों के जवाब देंगे वो। तो सवाल सीधा मेरा ये रहेगा कि यहाँ पर 92 विधायक थे जिनकी संख्या 110 हुई, उसके बाद आज जानकारी आती है कि बहुत सारे विधायक cp joshi के घर पहुंचे हैं। अब उन विधायकों का इस्तीफा सामने नहीं आ पा रहा, तो यहाँ पर भाजपा ने भी चुटकी लेना शुरू कर दिया। भाजपा भी कहती नजर आई कि कहीं ना कहीं अब बड़े कदम उठाने चाहिए ताकि cp joshi जो चुप्पी साधे बैठे हैं वो चुप्पी तोड़े और इस्तीफे पर कुछ कहे। तो आपको क्या लगता है अबरार कि आखिरकार क्या वजह हो सकती है जो cp joshi अभी तक फैसला नहीं ले पा रहे?
देखिए, जिस तरीके से cp joshi के समक्ष उन तमाम 92 विधायकों ने अपना इस्तीफानामा सौंपा था, उसको लेकर के अब बीजेपी भी काफी ज्यादा हमलावर हो गई। साथ ही पार्टी के भीतर ये सवाल तो उठ ही रहे हैं, लेकिन बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष है वहाँ के सतीश पूनिया, उन्होंने जिस तरीके से तमाम बातें कही और आरोप जो लगाए हैं कि rajasthan की जनता को यहाँ पर ठगा जा रहा है, क्योंकि अगर उन 92 विधायकों ने अपना इस्तीफा सौंप दिया है विधानसभा के स्पीकर को, तो ऐसे में स्पीकर क्या कर रहे हैं, cp joshi क्या कर रहे हैं, वो इस मामले में कोई फैसला क्यों नहीं ले रहे।
जी
इसी सवाल को लेकर के आज जब बीजेपी के तमाम rajasthan के विधायकों ने जब उनसे मुलाकात की तो उन्होंने वो ज्ञापन पत्र जो उन्होंने ले लिया, लेकिन उस पर कुछ अभी तक उनके द्वारा बयान जो वो नहीं दिया गया है। सीधे तौर पर यहाँ पर आप कहें कि sachin pilot को मात्र मुख्यमंत्री पद से दूर रखने के लिए पूरा का पूरा सियासी ड्रामा जो है वो रचा गया था और इसमें पूरी तरीके से ashok gehlot जो है संलिप्त थे। लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि बीजेपी भी जिस तरीके से इस मुद्दे पर अब हावी होती जा रही है, तो कहीं ऐसा ना हो कि विधानसभा चुनाव के नजदीक आते आते इस मुद्दे को और भी ज्यादा हवा देने की कोशिश की जाए, क्योंकि सतीश पूनिया के द्वारा एक तरीके से सीधे तौर पर सवाल ये पूछा गया है कि अगर उन विधायकों ने इस्तीफा दे दिया है तो फिर सरकार किस तरीके से चल रही है और सरकार के कामकाज मुख्यमंत्री जो है वो अपने पद पर कैसे बने हुए।
जी
इस सवाल का जवाब स्पीकर को ही देना पड़ेगा, cp joshi को ही देना पड़ेगा, क्योंकि cp joshi ही उनके इस्तीफे को अपने पास रखे हुए हैं। क्या उन्होंने उनके इस्तीफे को स्वीकार कर लिया और नहीं स्वीकार किया है तो फिर उस पर उन्होंने अब तक बयान क्यों नहीं दिया। दरअसल sachin pilot को इस भ्रम में, इस असमंजस में रखने की कोशिश की जा रही है कि अगर उन विधायकों का इस्तीफा स्वीकार नहीं किया जाएगा तो जाहिर सी बात है कि sachin pilot फिर अपनी बातों को लगातार जो ऊपर रखने की कोशिश करेंगे।
जी,
लेकिन इस पूरे खेल को फंसा कर रखने की जो जिम्मेदारी है यहाँ पर cp joshi पर ही आयद होगी। भले ही उन्होंने चुप्पी साध रखी हो, लेकिन इस पूरे खेल के माइंड सेट के तौर पर अगर ashok gehlot के बाद कोई दूसरा चेहरा है तो वो cp joshi का है।
cp joshi जी। तो कहीं ना कहीं माना जा सकता है कि cp joshi शायद खुद से ही यहाँ पर कुछ बोलने को तैयार नहीं है। लेकिन अगर दूसरी तरफ वही sachin pilot की बात की जाए तो sachin pilot भी यहाँ पर अभी चुप्पी साधे बैठे, वो भी कुछ कहते नजर नहीं आए। जबकि मीडिया कर्मियों ने उनसे ये भी कहा था कि आपको बार बार आगे किया जाता है सीएम पद के लिए, लेकिन एंड टाइम पे वापस से आपको पीछे खींच लिया जाता है। तो क्या आपको बुरा नहीं लगता? क्या आप नहीं सोचते कि पार्टी के अंदर रहकर मेरे साथ बार बार इस तरीके का भेदभाव किया जा रहा है? तो यहाँ पर अबरार सवाल ही उठता है कि जब sachin pilot ने सोनिया गांधी से उस रात मुलाकात की थी, वो बाहर आए थे, उनके चेहरे पर एक अलग ही मुस्कुराहट देखने को मिली थी, जिससे कहीं ना कहीं कयास लगने शुरू हो गए थे कि बहुत बड़ी बात अंदर हुई है। बहुत ऐसा कुछ कहा जा रहा था कि शायद सोनिया गांधी ने यहाँ पर sachin pilot को ये कह दिया कि आप इंतजार कीजिए, आपके हाथ में जल्द ही कुछ ना कुछ अच्छा आएगा। तो क्या आपको भी अबरार ऐसा ही लगता है कि कुछ ऐसी गुप्त बातें हुई है जो अभी तक खुलकर सामने नहीं आ रही और वो कहीं ना कहीं ashok gehlot के लिए काफी ज्यादा नुकसानदायक साबित हो सकती है?
देखिए, sachin pilot को लगातार जिस तरीके से पार्टी हाईकमान ने हमेशा अपने आश्वासन के साथ जो है वो पार्टी में बनाए रखा, और कहीं अब जो देखिए जिस तरीके की स्थिति पैदा हो रही है वो तो ये सीधे तौर पर दर्शा रही है कि दरअसल sachin pilot का इस्तेमाल किया जाता रहा है पार्टी के जो है शीर्ष नेताओं के द्वारा, चाहे वो हिमाचल प्रदेश में पर्यवेक्षक बनाने की बात हो, चाहे गुजरात में इस्तेमाल करने की बात हो, और rajasthan में तो उन्होंने लगभग 2020 के बाद से किसी बिना पद के भी लगातार पार्टी की मजबूती के लिए वो जमीनी स्तर पर जाकर के काम करते रहे।
जी,
और कल के भी बयान की बात की जाए तो उन्होंने सीधे तौर पर यह बात कही है कि दरअसल पार्टी को आने वाले विधानसभा चुनाव में 2023 में जो है वो फिर से वापसी करवाना है सत्ता में।
रिपीट होगी। जी
और जब मीडिया कर्मियों ने उनसे ये सवाल पूछा कि दरअसल आपके मुख्यमंत्री पद को लेकर के आपकी क्या सोच है, क्या आने वाले भविष्य में आपको इस पद की जिम्मेदारी दी जा सकती है, तो उन्होंने इस बात को लेकर के कोई जवाब नहीं दिया। तो आप सोचिए कि sachin pilot इतने सहज तौर पर जो है पार्टी की उस छवि को बचाने की प्रयास कर रहे हैं, और साथ ही कांग्रेस जो है rajasthan कांग्रेस को पूरी तरीके से एकत्रित रखने की कोशिश उनके द्वारा की जा रही है। लेकिन यहाँ पर ashok gehlot जिस तरीके से गिरी हुई निष्ठा वाली राजनीति की गई थी उनके द्वारा, जब बैठक होनी थी उसी समय अचानक से विधायकों ने इस्तीफा दे दिया। आप सोचिए कि इतनी बड़ी संख्या में, इतनी जल्दबाजी में 92 विधायक किस तरीके से एकमत हो सकते हैं, वो भी इस ऐसे समय में जबकि मुख्यमंत्री बदलने की चर्चा चल रही थी लगभग 2 हफ्तों से।
जी
तो पूरी तरीके से यहाँ पर ashok gehlot पर ठीकरा जो फूटता हुआ नजर आएगा अगर कांग्रेस की सरकार दोबारा रिपीट नहीं होती है।
नहीं होती है तो, क्योंकि यहाँ पर sachin pilot ही बार बार कहते नजर आए हैं कि rajasthan में सरकार को रिपीट किया जाए, लेकिन ashok gehlot पहले नहीं कह रहे थे, अब वो भले ही कहते नजर आए हो कि सरकार को रिपीट करना है। यहाँ पर अबरार ये भी देखा गया था कि खाचरियावास से मुलाकात हुई थी देर रात में यहाँ पर sachin pilot की। उसके बाद अब हम देख रहे हैं कि राजेंद्र गुढ़ा जो है वो लगातार ही कहते नजर आ रहे हैं कि मैं आखिरी दम तक sachin pilot का साथ दूंगा, जबकि कहीं ना कहीं वो बहुत ज्यादा क्लोज ashok gehlot के भी है। तो क्या यहाँ पर माना जा सकता है कि जो 92 विधायकों ने इस्तीफा दिया, जो अगेंस्ट में नजर आए थे एक टाइम पर sachin pilot के, तो अब जिस तरीके से यहाँ पर जनता की मांग है sachin pilot, तो ये पलड़ा उस साइड भारी हो रहा है, तो इस वजह से कहीं वो विधायक, वो मंत्री जो लगातार ashok gehlot के साथ है, कहीं वो अपना यहाँ पर दल तो बदलते नजर नहीं आएंगे।
बिल्कुल ये स्थिति पैदा होने की जो उम्मीद है वो तो है, लेकिन फिलहाल जिस तरीके से ashok gehlot इस वक्त rajasthan की सियासत में मजबूत तरीके से बने हुए हैं, तो वो तमाम विधायक खुल करके उनके विरोध में तो नहीं आएंगे, लेकिन जाहिरी तौर पर आप देखिए कि अगर पायलट इतने समय से लगातार वहां पर राजनीति में जो अपना समय दे रहे हैं और साथ ही कांग्रेस पार्टी की सरकार को लाने में उनका भरपूर योगदान रहा है, तो कहीं ना कहीं उनकी भी पकड़ rajasthan में उसी तरीके से होगी। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर जो है बड़ी बात निकल कर सामने आ रही है और ये भी बात कही जा रही है कि वहां पर दरअसल जातिगत मुद्दों को लेकर के भी लगातार जो है sachin pilot को अलग थलग करने की कोशिश की जा रही है।
जी
जिस तरीके से लगातार ashok gehlot इस पूरे खेल में कहीं ना कहीं रोड़ा अटकाने की कोशिश की जा रही है, तो उससे अब उनको एक बात ये समझ लेनी चाहिए कि दरअसल अगर सरकार ही रिपीट नहीं हो पाएगी, जो लगातार बातें की जा रही है, तो फिर मुख्यमंत्री पद को लेकर के जो झगड़ा है वो जो है एक तरीके से खत्म हो ही जाएगा। तो यहाँ पर ना ashok gehlot बन पाएंगे और ना sachin pilot बन पाएंगे।
तो अबरार, मैं यहाँ पे रोकना चाहूंगी, बस एक छोटा सा सवाल मेरा यहाँ पर रहेगा कि इस वक्त लोग ashok gehlot को क्यों और यहाँ पर sachin pilot को, यानी कि sachin pilot को क्यों पसंद करें और ashok gehlot को क्यों नहीं पसंद करें, आपको क्या लगता है, क्या रीजन यहाँ पर माना जा सकता है?
देखिए, जिस तरीके से ashok gehlot ने पूरी सरकार को जो है चलाया तो है लगभग 15 वर्षों के लिए उनको मुख्यमंत्री बनने का अवसर जो है वो प्राप्त हुआ, लेकिन उसके बावजूद भी rajasthan की जो हालत है वो जस की तस बनी हुई है।
जी
और हर राज्य की जो जनता वो यही चाहती है कि एक युवा के हाथों में राज्य जाए, ताकि नए चेहरे के साथ वो नई उम्मीदों के साथ और साथ ही नई योजनाओं के साथ बेहतर ढंग से सरकार को चला पाए। तो यही उम्मीद rajasthan की जनता को भी है। तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी को भी उस जनता की तमाम उम्मीदों पर खड़ा उतरना चाहिए, वरना सरकार जो है 2023 में उनकी वापस से बनने वाली नहीं है और सीधा फायदा बीजेपी को पहुंचता हुआ नजर आएगा।
ऐसा देखा जा सकता है कि बीजेपी को बड़ा फायदा हो, लेकिन अब ये देखना है कि आखिरकार sachin pilot के मुख्यमंत्री पद तक पद पर कब तक सोनिया गांधी फैसला लेती है, क्योंकि उनका फैसला इस वक्त बहुत ज्यादा मायने रखता है। साथ ही साथ यहाँ पर cp joshi कब तक उन इस्तीफों पर फैसला लेते नजर आते हैं, जो कहीं ना कहीं आंकड़ा अब 110 का बताया जा रहा है और आज भी कितने सारे लोग पहुंचे हैं उनके दफ्तर में, उनके घर पर। देखना होगा कि आखिरकार rajasthan की सियासत अब कौन सी मोड़, कौन सी करवट लेती नजर आती है। अब आपकी क्या राय है यहाँ पर sachin pilot और ashok gehlot को लेकर? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखिएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए लगातार next9news।